दोस्तों न रशकार तो रिसेंडली पंजाब में एक बहुत बड़ा प्रोब खालिस्तान फ्रोटेस्ट हुआ और जिसे लीड करता है 30 साल का एक लड़का अमरित पाल सिंग संदू और जो डारेक्ली थ्रेड देता है और जिसके वर्डस ये थे कि अगर मेरे किलाफ की गई F.I.R. को एक गंटे में वापस नहीं लिया गया तो पंजाब का जो हशर होगा उसके लिए पंजाब सरकार खुछ जम्मेदार होगी आमतपाल सिंग संदू आफर है कौन और क्या एक अमरित पाल सिंग संदू ये 30 साल गई लड़का जनरायल सिंग बंडर वाला की हिस्ट्री को रिपीट करना चाहता है या फिर क्या इसके इंटेंशन्स हैं इसी के बारे मैं जानी है इस वीडियो में तो दोस्तों मेरा नाम है दी रच और आप देख रहे हैं दा लॉयर शो आसी यह गाल दुनिया बतर देते करना चाने है कि जेड़ी सेल्फ इंट्रिक्रमिनेशन है यह मनोख़दा बर्थ अब आईए पहले जानते हैं कि अमरित पाल सिंद संदु आखर है कौन जिसका जनम पंजाब के अमरित सर में हुआ था अब आज से कुछ महीने पहले शायद इसे कोई नहीं जानता था क्योंकि दुबई में यह यह लड़का एक नोकरी करता था लेकिन उसके बाद धीरे धीरे यह सेल्फ सेपरेटिस्ट बनने लगा और इतना जादा धरम के प्रती कटर होने लगा कि आज के टाइम में अगर आप इसकी फोटो उसको देखोगे तो आप इसे शायद कोई धरम गुरू या फिर कोई प्रीस्ट समझोगे यानि कि कोई सा अलती आ रही थी जब यह दोबई में रहता था तो इसका जो लीडर था उसकी एक्सडेंट में मौत हो गई थी तो उसके बाद यह इंडिया आता है उसकी जगा लेने के लिए अब आज के टाइम में यह लड़का इतना बड़ा थ्रेट बन चुका है क्योंकि जनरेल सिंग उनकी प्रधानमंत्री इंद्रा गांदी जी थी उनकी हत्या के पीछे भी किन लोगों का हाथ था आप लोगों को यह सब चीजें पता है और यही इस लड़के में वो दखाई दे रही है चीजें और नेशनल एजेंसियां भी इसको as a red flag लेके चल रही है और पंजाब के ड बयानवाजी सुनोगे तो उससे साफ और clear intentions यह हैं कि यह demand कर रहा है खालिस्तान की जो मतलब एक मोटी जो पूरी एक पिच्चर है या फिर पूरा ही जो framework बनकर सामने आ रहा है कि इसकी जो demands हैं वो सिर्फ यह हैं कि यह चाहते हैं खालिस्तान यानिकि एक नया देश एक प अब यह अमरितपाल सिंग संदू अभी अमरितपाल सिंग संदू काफी जाधा controversies में और clashes में भी involved हो चुका है recently तो सब ने देखा ही है कि क्या हुआ था और कुतना बड़ा प्रोटेस्ट और कुतने लोग इसके favor में आये थे अब यह ऐसे लोग मैं एक particular community के बारे में बि नाजाने कितने लोगों का mind wash हो सकता है और यह directly कितना बड़ा national threat बन सकता है और नाजाने कितने ऐसे अनमेचर और बचों के लिए जो शायद इसे अपना hero तक मान ले और कुछ ऐसे इसमें कुछ ऐसे इसकी wordings हैं जो उन्हें शायद हो सकता है कई न कई हद तक motivate भी कर दें क इसी या दो तीन reasons होते हैं mainly या तो आपका religion ये जो game जो card plays करते हैं जाततर या तो आपके religion के base पर ही card play करेंगे कि हमारा religion खत्रे में है या फिर कि अपनी community particular उसको लेकर कहेंगे या फिर एक ऐसी picture बनाएंगे कि ये जो सरकार है ये हमारे ही खिलाफ है वस तो इसमें mainly तो य यही है कि एक खालिस्तान movement चलाना चाह रही है ये फिलाल अभी फुल फुल फ्रेम पर नहीं है ये लेकिन जो ये intentions है वो यही है कि खालिस्तान movement है home ministry ने पूरा इनके उपर surveillance लगा रख की है और पंजाब पुलिस भी इनके काफी काफी हद तक इनकी intelligence पर पंजाब पुलिस भी लगी हुई है लेकिन फिर भी एक ऐसा लड़का 30 सान का और इतना पढ़ालेखा लड़का और एक दम इतना drastic change जा जाता है यह सब हम यूद के लिए सोचने वाली बात है यूगाओं के लिए कि कहीं न कहीं हद तक सरकार्गी भी कमी है कि क्यो ना ऐसा कोई बैठ कर भी क पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स हैं फिर को पर्सनल भी प्रॉब्लम है हम सब सिविलियंस हैं अगर पर्सनल प्रॉब्लम भी होगी तो सरकार की डूटी बनती है उनको समझाने की तो उनको सौट आउट कर दिया जाए तो दोस्तों यह थी मेरी वीडियो वाकि नेशनल सेक्य के लिए स्टेट्यून और हम जो वीडियो बनाने में लेट हुए थे वह यह कि मेरे थोड़ी से प्रॉब्लम होगी थी हैं रिलेटेड इस वज़े से वाकि आप वीडियो तिक कंटिनुनियू में आएंगी और अगली वीडियो तक के लिए स्टेट्यून इस वीडियो को प्यार दें फैलाएं अपने दोस्तों के पास भेजें पताएं उनको की सब मिलकर रहो कुछ नहीं है ऐसा कि कोई खालस्तान मुमेंट नहीं है सब वी और अर इंडियान्स वी लव इंडिया और बस यही थी ठैंक्यू